नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का Success Classes में। देखो आज से हम लोग एक नया इनिशिएटिव शुरू कर रहे हैं। इनिशिएटिव को थोड़ा ध्यान समझो, इसमें देखो दो तीन पार्ट में डिवाइड करके बताऊँ तो आपको समझ में आएगा। जो मंथली मैगजीन आती है CURRENT AFFAIRS की, दो मैगजीन हम लोग कवर करेंगे, एक विजन और एक आपका Gs SCORE। दोनों मैगजीन काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। Gs SCORE खासकर मेंस के आंसर राइटिंग के लिए मैगजीन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो ये दो मैगजीन हम लोग फॉलो करेंगे CURRENT AFFAIRS के। अब हम इसमें क्या करेंगे, मेन दो चीज़ देखेंगे, GS two and GS three. ये दो विषयों के जितने भी टॉपिक होंगे CURRENT AFFAIRS में मंथली मैगजीन, जैसे मान लो कि, अ, JUNE MONTH का हम लोग मैगजीन देख रहे हैं, तो JUNE MONTH का मैं जो कि आपका विजन और Gs SCORE, एक सेकंड इसको क्लीन कर दूं। JUNE MONTH का अगर हम लोग मैगजीन कवर करने जा रहे हैं तो ठीक है, तो JUNE मंथ के मैगजीन में हम लोग जो कि विजन और आपका Gs SCORE, ये दोनों मैगजीन हम देखेंगे और दोनों मैगजीन में से GS टू एंड आपका GS थ्री, इसके लिए जो इम्पोर्टेंट टॉपिक होगा, इंपॉर्टेंट करंट में न्यूज होगा, उस पर्टिकुलर टॉपिक पे एक क्वेश्चन फ्रेम करेंगे, उसका एक मॉडल आंसर तैयार करने की कोशिश करेंगे और वो मॉडल आंसर आपके साथ डिस्कस किया जाएगा यहाँ पे। तो ओवरऑल अप्रोच ये है, CURRENT AFFAIRS भी डिस्कस करना, लेकिन कैसे, एक क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में। अब कितने क्वेश्चन आंसर होंगे, एक क्वेश्चन आंसर हो सकता है या दो क्वेश्चन आंसर हो सकता है, डिपेंड करता है जैसा, अ, हमको जो कि टाइम मिलेगा वैसा हम लोग आपको आपके साथ डिस्कस करेंगे। प्रयास, प्रयास हमारा यही रहेगा कि, अम, एक मंथ में जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मेनली दो, दो, दो जीएस को हम लोग फोकस करेंगे, GS वन और GS फोर को नहीं इंक्लूड करें इसमें, GS two and GS three, जिस GS टू एंड देखो टू एंड थ्री, जो कि हमेशा देखोगे लिस-, पाँच, अ, लास्ट फाइव ईयर से देखोगे तो ये हमेशा जो कि GS टू GS थ्री के जो क्वेश्चन होते हैं वो CURRENT AFFAIRS बेस्ड होते हैं और यहीं पे हम लोग मार खा जाते हैं क्योंकि CURRENT AFFAIRS हम उतने अच्छे से तैयारी नहीं करते। यहाँ पे हम लोग CURRENT AFFAIRS मैगजीन से नहीं पढ़ेंगे, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, उस CURRENT AFFAIRS पर जो मान लो कोई टॉपिक आया तो उस पर एक क्वेश्चन फ्रेम करेंगे और उसका एक मॉडल आंसर देखेंगे कि अगर इस टॉपिक पे कोई क्वेश्चन हमसे UPSC कुछ पूछ लेती है तो इस पर किस तरह का आंसर तैयार कर सकते हैं हम लोग। तो इससे हम आंसर राइटिंग करना सीखेंगे, मेन उद्देश्य हमारा यही है, और साथ में आंसर राइटिंग ऐसा जिससे हमारा CURRENT AFFAIRS भी तैयार हो जाए। तो ये आपका एक फ्री इनिशिएटिव चलाया जा रहा है। आप हमारे साथ टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ सकते हैं, जहाँ पे आपको डेली क्वेश्चन पहले ही सुबह बता दिया जाता है। आप वहाँ पर आंसर लिखिए, अपना आंसर सबमिट कीजिए और शाम को आपको जो कि एक मॉडल आंसर दे दिया जाएगा और उसी आंसर को फिर यूट्यूब पे जो कि डिस्कस किया जाएगा, जिसका आंसर अच्छा होगा उसको, अ, जो कि वन टू थ्री करके रैंक भी दिया जाएगा। तो इस तरह से जो कि चीजें यहाँ पे चलेंगी। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि हम लोग यहाँ पे क्या अभ्यास करने वाले हैं। आंसर राइटिंग करेंगे, एक सेकेंड, आंसर राइटिंग करेंगे किस बेस पे, जो आपके मैगजीन आती है, दो मैगजीन को फॉलो करेंगे, एक विजन एक Gs SCORE की। अ, Gs SCORE देखो काफी इंपॉर्टेंट है मेंस आंसर राइटिंग के लिए, जो इनकी मैगजीन आती है काफी इंपॉर्टेंट होती है। तो इन दोनों को फॉलो करेंगे और इसमें जो टॉपिक इंपॉर्टेंट होगा, जो हमारे UPSC एग्जाम के हिसाब से देखेंगे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, वो सारे टॉपिक मंथली के लेंगे और उसमें से जो कि क्वेश्चन को फ्रेम करेंगे, उसका एक मॉडल आंसर आपके साथ डिस्कस करेंगे, ताकि आपको वो टॉपिक अच्छे तरीके से तैयार भी हो जाए और आपका एक आंसर भी आपको पता चले कि अगर इस तरह के क्वेश्चन आते हैं तो उस पर हम जो कि किस तरह का, अ, आंसर फ्रेम कर सकते हैं।
उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला टॉपिक देखते हैं, GS-2 से है। GS-2 से हमारा जो कि टॉपिक है उसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो ये देख सकते हैं आज का जो क्वेश्चन हम लोग लेने वाले हैं वो ये है कि ये वाला क्वेश्चन नंबर थ्री जो यहाँ पे लिखा है ये है, पिछले कुछ वर्षों से न्यायालय में बढ़ते PIL मामलों ने जहाँ एक और सामाजिक सशक्तिकरण में सहायक रहा है, वहीं अनावश्यक PIL के मामलों ने न्यायालय के वक्त को भी बर्बाद किया है। कुछ इस टाइप का क्वेश्चन है, आप इसको जो कि इसका आ, आ, मतलब कि विश्लेषण करें, कुछ इस तरह का आ, आ सकता है क्वेश्चन, इलस्ट्रेट वगैरह कुछ करके। तो चलिए इस टाइप का क्वेश्चन PIL पे देखो एक विजन में जो कि जून माह में मैगजीन में जो कि एक CURRENT AFFAIRS का न्यूज था, टॉपिक था पूरा, तो उसी को हमने यहाँ पे PIL पे एक क्वेश्चन फ्रेम करके इसका आंसर डिस्कस करेंगे यहाँ। तो क्वेश्चन आपने देख लिया है, उम्मीद क्वेश्चन आपने समझ लिया है। तो चलिए इंट्रो शुरू करते हैं। इंट्रो यहाँ पे मैंने PIL क्या है उसको डिफाइन करते हुए शुरुआत की है और थोड़ा सा इसके ऐतिहासिक पहलुओं पर भी नज़र डालते हुए इसकी शुरुआत इंट्रो में मैंने किया है। आप चाहे तो किसी और तरीके से कर सकते हैं कुछ डेटा फैक्ट के साथ, बट मैंने एक सिंपल इंट्रो रखा है। तो देखो यहाँ पे इंट्रो में बताया जा रहा है PIL के बारे में, जिसको जनहित याचिका भी कहा जाता है, कि जनहित याचिका से तात्पर्य मानव अधिकारों तथा समानता के अधिकारों की रक्षा करने और व्यापक लोक महत्व के मुद्दे को उठाने के लिए कानून का प्रयोग करने से है। तो यहाँ पे देखो साफ साफ बताया जा रहा है कि जनहित याचिका किसके लिए, मेन मेन देखो तीन बातें यहाँ पर है कि कहीं अगर मानव अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो आप वहाँ पे PIL दायर कर लीजिए, किसी के समानता के अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो आप वहाँ पे PIL दायर कर सकते हैं, और कोई व्यापक लोक महत्व का मुद्दा है तो यहाँ पे भी PIL दायर करके इस पर सुनवाई की जा सकती है। तो ये सुनवाई का एक कानूनी प्रयोग, कानूनी तरीका है। तो इस तरह से जो कि इस हमने PIL को डिफाइन किया है। अब थोड़ा सा इसके ऐतिहासिक पहलू को भी देख लेते हैं। काफ़ी अच्छा होता है अगर इस तरह की कोई टॉपिक है जिसका आप बैकग्राउंड से के साथ अपने आंसर में लिखे तो काफ़ी इंप्रेसिव इसका जो कि असर पड़ता है एग्जामिनर पे। अब देखो मैंने यहाँ पे लिखा है इसके बैकग्राउंड की थोड़ा सा चर्चा करते हुए इंट्रो में मैंने इसको डिफाइन कर दिया, उसके बाद बैकग्राउंड पे आते हैं। PIL की अवधारणा वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में न्यायाधीश कृष्ण अय्यर ने बॉम्बे कामगार सभा बनाम अब्दुल थाई केसवाद में प्रस्तुत किया गया था। यानी कि ये PIL की शुरुआत कब हुई ये मैंने बता दिया, 1976 में हुई थी। जो आपका एक केस था न्यायाधीश कृष्ण अय्यर वाला केस था, सॉरी न्यायाधीश कृष्ण अय्यर थे जो कि बॉम्बे कामगार सभा बनाम अब्दुल थाई केस में इन्होंने PIL की अवधारणा को प्रस्तुत किया था। अब ये देखो इस PIL को पॉपुलर लेकिन किसने बनाया, पी एन भगवती, ये भी जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट के। तो पी एन भगवती ने उन्नीस सौ इक्यासी में, उन्नीस सौ इक्यासी द्वारा जो कि एस पी गुप्ता बनाम भारत संघ केस में PIL आंदोलन का नया दौर आरंभ हुआ। PIL आंदोलन यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि कई सारे PIL इसके बाद से जो कि केस फाइल होने लगे और उस पर जो कि जन सुनवाई होने लगी और सुप्रीम कोर्ट ने कई सारे जो कि ऐतिहासिक फैसले भी PIL के बेस पे देने शुरू कर दिए। तो इस तरह से जो कि PIL की शुरुआत होती है हमारे देश में।
खैर अगर आप सोचेंगे कि PIL का पहली बार शुरुआत कहाँ से हुआ, कहाँ से हुआ था, तो वो यूएसए से हुआ था, अमेरिका से हुआ था। तो ये भी आप बेसिक जानकारी रखिए। अब देखिए PIL का क्या महत्व है, क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था इसके क्या मतलब सामाजिक महत्व के रूप में कुछ पूछा गया था। यहाँ पर हम बेसिक उसके महत्व को डिस्कस करेंगे, फिर आगे सामाजिक महत्व को भी देखेंगे। तो यहाँ पे देखो PIL का महत्व क्यों है, क्यों PIL इंपॉर्टेंट हमारे लिए। तो देखो यहाँ पे साफ साफ बात किया जा रहा है, पहला पॉइंट कि जनहित याचिका अनुच्छेद उनतालीस ए पर आधारित है। अनुच्छेद उनतालीस ए अगर आप नहीं बताओगे क्या है तो भी चलेगा, लेकिन अगर थोड़ा सा एक लाइन में अगर आप बता सकते हो तो काफी वेल एंड गुड हो जाएगा एग्जामिनर को और इजी आपकी बातें को समझने के लिए। खैर एग्जामिनर को पता है अनुच्छेद उनतालीस ए क्या है, लेकिन अगर आप लिख देते हो तो उनको ज़्यादा ईजी हो जाता है। जैसे यहाँ पे देखो मैंने ब्रैकेट में लिख दिया कि राज्य बिना किसी भेदभाव के न्याय सुनिश्चित करेगा। ये डीपीएसपी का पार्ट है आपका, डीपीएसपी का पार्ट है थर्टी नाइन ए, जहां पे बोला गया कि राज्य जो कि किसी धर्म, लिंग, भेद, लिंग, जाति के आदि के आधार पर जो कि भेदभाव किए बिना न्याय सुनिश्चित करे। तो ऐसा डीपीएसपी में लिखा गया था, यानी कि जो आपका PIL है ये कहीं ना कहीं इसी पर आधारित है, ठीक है। तो ये इसका महत्व है। इसके महत्व में सेकेंड वाला पॉइंट देखो क्या कह रहा है, यह समाज के वंचित समूहों या व्यक्तियों के लिए सामाजिक न्याय सुनिश्चित करता है। कैसे? वही आर्टिकल थर्टी नाइन ए के तहत जो कि जो वंचित वर्ग है उनके लिए PIL अगर दर्ज होता है उनके उनके सपोर्ट में कोई उनके लिए दर्ज करता है तो इससे उनको जो कि जो उनका अधिकारों का उल्लंघन हुआ है वो जो कि जो कि सुनिश्चित हो सकता है। तो ये मतलब ये गरीबों का एक तरह से सुनवाई करने के लिए काफ़ी अच्छा चीज़ है। तो चलिए ठीक है, अब आगे देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। देखो बोला जा रहा है कि सार्वजनिक अधिकारियों को उनके जिम्मेदारियों का बोध कराता है PIL. अब देखो आरटीआई जो है वो आपका तो 2005 में आया था, ठीक है, लेकिन 2005 से पहले जो कि PIL ही था, जब कोई भी अधिकारी कुछ गलत काम करता था तो उसका ब्यौरा ये होता था कि अगर किसी ने किसी को शोषण किया किसी अधिकारी ने या फिर कुछ भी उसके अधिकारों का उल्लंघन किया है, तो ऐसे में जो कि उसके खिलाफ PIL डाल दी जाती थी कि इस तरह की परिस्थिति हुई है, इसके पीछे कौन है, इसकी जांच की जाए, तो ये सब चीज़ें होती थी। तो ये जो PIL था अधिकारियों के अपने ड्यूटी के लिए और उनकी जो राइट्स दिए गए उस पर बताता था कि आपके राइट्स जो कि ऐसे नहीं कि आप जो कि उसका दुरुपयोग करें, आपकी जो ड्यूटी आप उसको प्रीफरेंस करें ना कि राइट्स को। तो इस तरीके से जो कि PIL का महत्व था। फिर देखो यहाँ पे बोला जा रहा है कि नेक्स्ट पॉइंट में इसके महत्व में कि विधि के शासन और पारदर्शिता को बढ़ावा देते हुए भ्रष्टाचार पर रोक लगाता है PIL. उम्मीद है वही बात कि अगर जिम्मेदारी का एहसास होगा तो वो गलत काम नहीं करेंगे, विधि के शासन लॉ के मतलब रूल रूल ऑफ लॉ के अकॉर्डिंग ही काम करेंगे, जिससे कि ऑब्वियस है भ्रष्टाचार पर रोक लगेगा। तो ये कुछ इसका इंपॉर्टेंट है। और लास्ट इंपॉर्टेंट देखो बोलता है कि मौलिक अधिकारों के बेहतर कार्यान्वयन को सुनिश्चित करने के लिए, यानी कि जो राज्य है वो जो वंचित वर्ग है समाज के, उसके जो फंडामेंटल राइट्स है उसको ठीक से इंप्लीमेंट किया जाए, इसके लिए जो कि PIL इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस तरह से देखो यहाँ पे हमने PIL का महत्व देखा। अब कुछ ऐतिहासिक फैसले देख लेते हैं जिससे जो कि PIL के कारण हुआ है, जो कि क्वेश्चन में भी पूछा गया था कि इसके महत्व में, महत्व का मतलब यहाँ पे यही से समझेंगे कि किस तरह से इसने सामाजिक सशक्तिकरण की जो बात कही गई थी क्वेश्चन में, तो उसका जो सामाजिक सशक्तिकरण का टॉपिक था वो उसको हम यहाँ से इसको एक्सप्लेन करेंगे कैसे इसने सामाजिक सशक्तिकरण किया है। तो थोड़ा सा पहले इसके बैकग्राउंड में थोड़ा सा भी चलते हैं, अभी इसके कुछ ऐतिहासिक फैसले देख लेते हैं। तो पहला है आपका एसपी गुप्ता बनाम भारत संघ उन्नीस सौ इक्यासी। इसमें बोला गया कोई भी नागरिक या एनजीओ किसी व्यक्ति किसी किसी व्यक्ति अथवा समूह यहाँ होगा के कानूनी या संवैधानिक अधिकारों के उल्लंघन के विरुद्ध उपचार की मांग की जा सकती है। उपचार कौन सा? Article 32 supreme court, article 226 high court के तहत, ठीक है। यानी कि कोई भी व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जो कि PIL दायर कर सकता है। अ, अ, ऐसा नहीं कि जो उत्पीड़ित केवल वही जो कि अपने अपने उत्पीड़न के खिलाफ जो कि PIL दायर करेगा, कोई भी व्यक्ति एनजीओ जो कि इस व्यक्ति के संदर्भ में जो कि अपना भले से इसका संबंध हो या ना हो, ये PIL दायर कर सकता है। तो ये काफी बड़ा जजमेंट आया था। इसके बाद धड़ाधड़ धड़ाधड़ खूब बहुत सारे PIL जो कि आने लगे और ये जो कि लोगों के सशक्तिकरण में जितने भी एक्टिविस्ट वगैरह थे वो काफी तेजी से आगे आए और उनको सामाजिक न्याय दिलाने में काफी उन्होंने हेल्प किया है। फिर नेक्स्ट इसका इंपॉर्टेंट जो जजमेंट है वो देख लेते हैं। बोला जा रहा है यहाँ पे कि एस सी मेहता बनाम भारत संघवाद उन्नीस सौ सत्तासी। इसमें देखो जो गंगा जल प्रदूषण था उसके विरुद्ध में जो कि जनहित याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने मंजूरी दे दी थी, क्योंकि गंगा पेयजल जो है वो उस पर देखो कई लोग निर्भर है, कई गांव जो कि गंगा नदियों से, कई शहर जो कि होकर गुजरते हैं और इसके जो नदी के पानी थे उस उस पर बहुत से जीव जंतु और पर्यावरण के साथ साथ जो मानव है उसकी कृषि जो है और उसका जो आ, मतलब पेयजल की व्यवस्था है वो सब कुछ जो कि गंगा करती थी। यानी कि ये इसमें देखो जो व्यापक लोक महत्व का मुद्दा था वो कहीं ना कहीं शामिल था, इसलिए इसको जो कि सुप्रीम कोर्ट ने इसके याचिका पर सुनवाई की थी और गवर्नमेंट को कुछ दिशा निर्देश दिया कि आप इस जल प्रदूषण के संदर्भ में कुछ कीजिए। तभी जो कि गवर्नमेंट ने जो कि गंगा जल प्रदूषण को प्रदूषण मुक्त करने के लिए कुछ अभियान भी चलाए थे। ये काफी इंपॉर्टेंट है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट देखो मुझे जो लगा यहाँ पे पर्सनली वो PIL के थ्रू ही विशाखा बनाम राज्य राजस्थान राज्यवाद 1997 का केस था, जहां पे हम लोग विशाखा गाइडलाइन भी पढ़ते हैं। अब उम्मीद आपको याद आ गया, आ गया होगा कि ये देखो PIL के थ्रू ही आया था। इसमें देखो उच्चतम न्यायालय ने जो लैंगिक उत्पीड़न था बताया था कि यह देखो आर्टिकल 14, 15 और 21 का उल्लंघन माना था इस PIL के जरिए। अब इससे क्या हुआ, तो विशाखा गाइडलाइन जारी की गई ताकि जो महिलाएं हैं उनको वर्क प्लेस पे उनका जो कि उत्पीड़न ना हो, उनका शोषण ना हो, इस संदर्भ में कंपनी के लिए जो कि कुछ गाइडलाइंस वगैरह भी जारी की गई। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट था ये, जो कि वुमेन सशक्तिकरण के लिए देखेंगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये निकल के आया था। फिर नेक्स्ट इसका ऐतिहासिक फैसला में बताया जा रहा है।
कि भारतीय बैंक संघ बॉम्बे अन्य बनाम मेसर्स देवकला कंसल्टेंसी सर्विस वाद 2004। तो इसमें देखो बताया जाए कि याचिकाकर्ता के निजी हित के मामले भी जनहित मामले के अंतर्गत आएंगे। यानी कि कोई भी व्यक्ति, अभी क्या होता था कि जो उत्पीड़ित था उसके खिलाफ जो उस मतलब उसके लिए जो कि PIL जो कि दायर करता था, लेकिन यहाँ पर बोला गया कि कोई भी व्यक्ति है जिसका अपना निजी हित भी है तो वो भी अपने लिए जो कि PIL वगैरह भी डाल सकता है, भले ही उसका निजी सार्वजनिक नहीं है, लोक महत्व का नहीं है, व्यापक महत्व का नहीं है, लेकिन उसका अपना भी कुछ निजी हित है तो उसके लिए भी PIL की सुनवाई की जा सकती है। लेकिन बस ये है शर्त है कि वो इम्पोर्टेंट होना चाहिए, थोड़ा सा आपका या तो फंडामेंटल राइट के इशू के हिसाब से होना चाहिए, मानवाधिकार के हिसाब से होना चाहिए, फिर थोड़ा सा कहीं ना कहीं बड़े स्तर पर लोगों को ऐसी मुद्दे जो कि प्रभावित करते हैं तो ये भी होना चाहिए। जैसे इसका एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, ट्रिपल तलाक का जो मुद्दा था उस पर जो शाहबानो केस वाला मुद्दा था, तो वहाँ पे अगर वो महिला PIL दायर करती कि ये ट्रिपल तलाक वाला जैसे केस जो कि मेरे साथ हुआ, जो मेरे साथ अनजस्टिस है, तो इस पे जो कि उनके जो निजी हित है, उनका जो यहाँ पे निजी हित की बात है, तो ऐसे मुद्दे पर भी सुनवाई PIL के थ्रू हो सकती है। तो ये मैंने आपको एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझा दिया। अब देखो जनहित याचिका में क्या समस्याएं हैं, तो इस समस्या इनके कुछ समस्याओं को भी हमको बताना पड़ेगा। तो इसको देखो मैंने इस तरह से पॉइंट में ना बता के ऐसे आ, एक सेकेंड, थोड़ा सा स्ट्रक्चर पे भी आप गौर करते जाइएगा। पहले मैंने इसकी समस्या, इसका जो फैसले तो ऐसे पॉइंट वाइज पॉइंट वाइज करके मैंने यहाँ पे बताया था, वन टू थ्री फोर ऐसे लिखा था। लेकिन देखो समस्याओं को थोड़ा सा जगह भी कम है तो हमको अपनी बातें भी पूरी करनी है कम जगह में और कम शब्दों में, तो इसके लिए मैंने इस तरह का स्ट्रक्चर यहाँ पे लिखा था, एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, एक और उधर और है चार और पाँच पॉइंट दूसरे पेज पर है। तो इस तरह से मैंने जो समस्या थे ऐसे ऐसे ना लिख के इस तरह से लिखा, तो ये भी काफी इफेक्टिव है, एग्जामिनर को थोड़ा आकर्षित करता है। तो आप इस तरह से भी स्ट्रक्चर वगैरह बना सकते हैं। तो हम देख रहे थे क्या क्या समस्याएं हैं। तो देखो यहाँ पे बताया जा रहा है आपका कि जनहित याचिका में क्या क्या प्रॉब्लम, जैसे वो अभी क्वेश्चन का दूसरा पार्ट था ना, इसमें क्या कानूनी का या फिर न्यायपालिका का वक्त भी जाया होता है, कुछ इस तरह की प्रॉब्लम्स के बारे में बात होती है। तो ये देखो बताया जा रहा है कि कानूनी प्रक्रिया का दुरुपयोग भी किया जाता है जनहित याचिका के साथ। जैसे कि प्याज की कीमत बढ़ गई थी, रेल का किराया बढ़ गया था, तो इसके विरुद्ध भी याचिका सुप्रीम कोर्ट में जाने लगे थे। तो ऐसे याचिका जो कि सुप्रीम कोर्ट बोली ये कोई लोक महत्व, व्यापक महत्व के मुद्दे हैं, पर इस पे जो कि गवर्नमेंट का ये काम है उसको रोकने का, गवर्नमेंट इसको जल्द ही लगाम भी लगा लेगी। और ऐसा होता है कि कुछ टाइम के लिए ऊपर होता है फिर ये नीचे भी आ जाता है। तो इस तरह से होता है कि जो कानूनी प्रक्रिया उसका यानी PIL दायर करने का उसका थोड़ा सा दुरुपयोग हो रहा है। दूसरा देखो बोला जा रहा है कि ऐसे मुद्दों से न्यायालय के जो समय उसकी बर्बादी होती है। थर्ड बोला जा रहा है कि विकासात्मक गतिविधियों को रोकने व धीमा करने हेतु भी PIL का दुरुपयोग किया जाता है। जैसे कि कोई डेवलपमेंट काम हो रहा है, अब हो सकता है कोई पर्टिकुलर वर्ग, जाति, समूह जो कि उस डेवलपमेंट कार्य से खुश ना हो या उसके हित में ना हो, तो वो क्या बोलता है कि इस पे PIL दायर कर देता है ताकि ये जो कि काम जो हो रहा है वो धीमा हो जाए या फिर उस पर स्टे लग जाए, कुछ इस तरह की। तो जैसे देखो यहाँ पे एग्जाम्पल भी बताया जा रहा है कि जैसे एक सेकेंड, हाँ यहाँ पे देखो एग्जाम्पल बताया जा रहा है कि पूरी मंदिर का जो विकास हो रहा था परिसर का, उस पर काफी जनहित याचिका आ रही थी ताकि वो विकास कार्य धीमा हो जाए फिर रुक जाए, अटकलें उस पर लगी रहे। तो इस तरह की जो PIL ये जो कि PIL जनहित याचिका के संबंध में इस तरह की प्रॉब्लम वगैरह क्रिएट भी करती है। थर्ड नेक्स्ट देखो बोला जा रहा है कि PIL से देखो मेन मुद्दा जो यहाँ पे बताया जाए, इसको मुझे पहले लिखना चाहिए, मैंने बाद में लिखा कि शक्ति पृथक्करण सिद्धांत के विरुद्ध, यानी जो आपका लोकतांत्रिक संवैधानिक मूल्य है ये उसके कहीं ना कहीं अगेंस्ट है। यानी जो आपका जैसे कि बोला गया है ना कि कार्यपालिका, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर, ठीक है, इनके अपने अपने कार्य हैं, अपने अपने पावर है, ये एक दूसरे के पावर में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। तो लेकिन अभी क्या हो रहा है, जुडिशरी जो कि कई कई बार जो कि लेजिस्लेचर के क्षेत्र में आ जा रही है जनहित याचिका के जरिए। जैसे आ, बोला गया था कि राजमार्गों पर शराब बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया जाए, कुछ इस पे गाइडलाइन वगैरह भी जारी की थी। तो चूंकि ये काम लेजिस्लेचर का था, लेकिन इस पे जो कि सुप्रीम कोर्ट ने आगे आगे जो कि इस पे वर्डिक्ट दिया। तो इसी तरह एक और एग्जांपल, दीपावली पे पटाखे ना फोड़ना, सुप्रीम कोर्ट का ये जो कि PIL पे जो कि आया था जजमेंट वगैरह, तो कहीं ना कहीं न्यायिक सक्रियता को ये बढ़ावा देता है और जो शक्ति के पृथक्करण सिद्धांत है उसके वैल्यू, ऐसे जो लोकतांत्रिक मूल्य है उसका उल्लंघन है। तो इस तरह से बात किया जाता है। फिर देखो एक नया कीवर्ड है, आप भी ध्यान रखिएगा, लग्जरी लिटिगेशन। हो सकता है PIL के संदर्भ में लग्जरी लिटिगेशन आपके क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछा गया हो, आ, मतलब न्यायिक प्रक्रिया में देरी या फिर उसकी समय की बर्बादी, इस तरह से न देकर लग्जरी लिटिगेशन दिया गया हो, ठीक है। तो इसका मतलब भी समझ लीजिए। <clears throat> लग्जरी लिटिगेशन का मतलब है कि कुछ प्रसिद्धि के लिए देरी करना या फिर केवल प्रसिद्धि पा, अपने जो हित है प्रसिद्धि पाना या फिर अपने आप को बहुत बड़ा बनाना किसी व्यापक मुद्दे पर PIL डाल के, जबकि वो उतनी आवश्यकता नहीं है। तो इस तरह की चीजें इसको हम लोग यहाँ से समझते हैं। देखिए जैसे यहाँ बोला जा रहा है कि कुछ वकील या व्यक्ति प्रसिद्धि प्राप्त हेतु अनावश्यक याचिका दायर करते रहते हैं। उदाहरण के लिए भारत पाकिस्तान सिंधु जल नदी विवाद पर जो कि PIL आया था, इसको सुलझा दिया जाए सुप्रीम कोर्ट द्वारा। देखो सेकंड क्या था, जम्मू कश्मीर में रेफरेंडम कराना, इस तरह के PIL वगैरह भी दायर किए गए थे। तो ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि कुछ लोग जो कि ऐसे कुछ सेंसिटिव मुद्दे हैं जहाँ पे या फिर आ, मतलब कि बड़े मुद्दे हैं जहाँ पे लोग PIL दायर करके अपनी जो कि प्रसिद्धि प्राप्त करने के लिए केवल PIL वगैरह डाल रहे हैं, पर इसका जो कि मेन काम जो कि सुप्रीम कोर्ट का नहीं है, इस पर इस पर जो कि गवर्नमेंट जो कि काम करेगी, तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इस पर जो कि सुनवाई नहीं की थी। तो इसे बोलते हैं लग्जरी लिटिगेशन, तो ये ध्यान रखिएगा। तो इस तरह की जो समस्याएं हमने देखा कि PIL के साथ हमको देखने को मिल रहा है। अब आगे की राह क्या हो सकती है कि ये हमने देख लिया PIL क्या है, PIL का महत्व क्या है, उसके कुछ ऐतिहासिक फैसले क्या है, इसमें प्रॉब्लम्स क्या है। अब आगे की राह में आप क्या बताओगे, जो प्रॉब्लम्स है उसी का सोल्यूशन बताओगे, ठीक है, ज़्यादातर यही होता है। तो देखो यहाँ पे आगे की राह वे फॉरवर्ड में हमने क्या बताया, उच्चतम न्यायालय के निर्देश समय समय पर देखोगे तो सुप्रीम कोर्ट ने कुछ जनहित याचिका के यानी PIL के संदर्भ में कुछ गाइडलाइन भी जारी की है कि किस तरह से, किस तरह के PIL को आपको देखना चाहिए और किस तरह के PIL को रिजेक्ट भी कर देना चाहिए। तो जैसे देखो यहाँ बताया जा रहा है उत्तरांचल राज्य बनाम बलवंत सिंह चौफल वाद में निर्णय पर सर्वोच्च न्यायालय ने याचिका की पवित्रता व शुद्धता के लिए कई सारे निर्देश दिए थे और उसी निर्देश पर आधारित जो कि जजों को जो कि उस PIL की सुनवाई करनी चाहिए। जैसे जो याचिका के विषय वस्तु की सटीकता की जांच, यानी कि जो याचिका करता है उसने जो जिस विषय पर जो कि PIL दायर किया है उस पीआई उस विषय का जो कि आप सटीकता से जांच करेंगे क्या यह विषय लोक महत्व का है, क्या यह विषय जो कि मानवाधिकार से जुड़ा है, कुछ इस तरह की चीजें आप उसकी जांच करें। फिर यहाँ पे देखो बोला है कि याचिकाकर्ता की विश्वसनीयता की जांच, यानी कि जो जो हो सकता है कोई व्यक्ति बार बार PIL दायर करा और उसके जो कि PIL जो कि महत्वपूर्ण ना हो, सार्वजनिक मुद्दे के ना हो, केवल अपनी प्रसिद्धि, वही जो हमने ऊपर पढ़ा था आ, ये लिटिगेशन वाला क्या था, लग्जरी लिटिगेशन, इसके लिए जो कि बार बार PIL दायर करा, तो ऐसे व्यक्ति के जो कि PIL वगैरह को आप सुनिए ना, बस बस पता चले कि इस व्यक्ति ने PIL डाला है और पाँच छह बार से, पिछले पाँच छह बार से इसने काफी मतलब गलत गलत PIL डाला है, कि लग्जरी लिटिगेशन ला रहा है और न्यायालय का वक्त बर्बाद कर, तो ऐसे व्यक्ति का आप PIL सुने ही मत, उसको देखे ही ना, मतलब उसने भेजा उसको रिजेक्ट करे। लेकिन हो सकता है कुछ व्यक्ति ऐसे जो काफी अच्छे अच्छे काम करे, कुछ एक्टिविस्ट वगैरह, तो उनके PIL को आप हर बार ध्यान से बारीकी से जांच करें और उस पर हो सके तो जितना संभव आप उसको सुने। तो ये एक उपाय था। फिर उसके बाद देखो बोला जा रहा है कि PIL के पीछे कोई व्यक्तिगत लाभ या अप्रत्यक्ष उद्देश्य निहित ना हो, यानी कि हो सकता है जो व्यक्ति ने PIL डाला है, जैसे वही लग्जरी लिटिगेशन वाला कि अपनी कुछ कुछ प्रसिद्धि वगैरह प्राप्त करना है, इसके लिए किसी ने तो कहीं PIL नहीं डाला है, तो ये ध्यान दीजिएगा। अगर ऐसा कुछ होता है तो ऐसे PIL को आप खारिज कर दीजिएगा। फिर देखो बोला जाए कि याचिका जनहित मुद्दे से संबंधित वो वैध हो, और जो आपका PIL हो वो देखो जनहित मुद्दे से संबंधित होनी चाहिए और वैलिड होना चाहिए, वैलिड रीजन पे जो कि PIL होना चाहिए, तभी जो कि उसकी सुनवाई की जानी चाहिए। अगर जज वगैरह जो कि इस तरह के जो कि कुछ सावधानियां रखेंगे तो PIL का जो कि सही इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इस तरह से कुछ वे फॉरवर्ड यहाँ पे बताया जा रहा है। अब देखो कंक्लूजन की बात आती है तो कंक्लूजन भी देने का प्रयास किया मैंने, आप यहाँ से देख सकते हो। <clears throat> कंक्लूजन में देखो यहाँ बोला जा रहा है, साथ ही ये तो पॉइंट हो गए, उसके बाद देखो बताया जा रहा है साथ ही न्यायपालिका को शक्ति के पृथक्करण संवैधानिक सिद्धांत का पालन करते हुए वंचित वर्ग संबंधित या लोक महत्व के मुद्दे को समय पर निपटान करते हुए जनहित याचिका में बाधक लोगों के विरुद्ध दंड का भी प्रावधान करना होगा। तो ये मैंने तीन लाइन में ऊपर के जो तीन प्रॉब्लम्स थे उसका समाधान करते हुए उस पर थोड़ा सा बल देते बल देते हुए जो कि कंक्लूजन अपना किया है। उम्मीद आपको ये चीज़ आज का टॉपिक पसंद आया होगा। कल भी मिलेंगे अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जो भी सर में अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल के साथ जुड़ जाइए। धन्यवाद, थैंक यू फ्रेंड्स. चलिए।